बुधनी विधानसभा सीट पर चुनाव जीतना दोनों ही दलों के लिए कितना चुनौतीपूर्ण है, यहाँ का जातीय समीकरण समझाइए, क्षेत्रीय समीकरण किस तरह से है बुधनी का? विवेक।
देखिए रितु, बुधनी का समीकरण इस कदर है कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा आदिवासी और ओबीसी वोटर है और ओबीसी वोटर और आदिवासी वोटर ही तय करते हैं कि आखिर जीत का मार्जिन कितना होगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि रमाकांत भार्गव को जब से टिकट दिया है, पार्टी के तमाम सारे नेता और कार्यकर्ता संतुष्ट है, लेकिन मांग यही हो रही थी कि शिवराज सिंह चौहान के बेटे कार्तिकेय को यहाँ से टिकट दिया जाए। परिवारवाद के चलते ही शिवराज सिंह चौहान के बेटे कार्तिकेय को टिकट नहीं दिया गया, रमाकांत भार्गव को चुनाव मैदान उतारा। लेकिन एक सबसे बड़ी बात है कि भार्गव के खिलाफ नाराजगी कम नहीं है, क्योंकि जब वो सांसद थे तब क्षेत्र में जनता के बीच वो जाते ही थे, क्षेत्र से लापता रहते थे, ये उनकी जनता की शिकायत रही है। हालाँकि विकास के मुद्दे पर BJP लगातार यहाँ पे काम कर रही है, शिवराज सिंह चौहान लगातार यहाँ पे जनता के बीच जाते रहे। इसके अलावा मुख्यमंत्री मोहन यादव दो से तीन दौरे यहाँ पे कर चुके हैं, रोड शो भी कर चुके हैं। और लगातार यहाँ पे कांग्रेस, एक सबसे बड़ी बात है कि रमाकांत भार्गव के खिलाफ राजकुमार पटेल को उतारना, ये कांग्रेस का एक बड़ा प्लान था। उसके पीछे की वजह है कि जिस समाज से शिवराज सिंह चौहान आते हैं, किरार समाज से, उसी समाज से आते हैं राजकुमार पटेल। और कांग्रेस को यही उम्मीद है कि समाज के वोट मिलने के साथ साथ कांग्रेस को ओबीसी और आदिवासी का साथ मिल सके, इसलिए जीतू पटवारी लगातार यहाँ पे कैंप करते रहे हैं। और सबसे एक बड़ी बात है कि राजकुमार पटेल के भविष्य को लेकर ये आज तस्वीर साफ हो जाएगी, जनता वोट डाल की जाएगी। इसके बाद तेईस नवंबर को जब मतदान होंगे तो स्पष्ट हो जाएगा कि बुधनी से आखिर कौन विधायक है जो विधानसभा में शपथ लेगा। लेकिन एक सबसे दिलचस्प मुकाबला बुधनी में यही रहेगा कि आखिर रमाकांत भार्गव को BJP के नेता और कार्यकर्ता जनता स्वीकार करते हैं या फिर राजकुमार पटेल को जिताकर विधानसभा पहुंचाएंगे। लेकिन एक सबसे दिलचस्प जो कहानी है वो ये है कि सुबह से जब वोटिंग शुरू होगी तो शिवराज सिंह चौहान अपने ग्राम जैत से वोट करेंगे, उनके साथ उनका परिवार भी रहेगा।
जी।
और एक जो सबसे महत्वपूर्ण बात है बुधनी को लेकर कि यहाँ के जो जनता, यहाँ की जो जनता है वहाँ पे सबसे एक बड़ा यहाँ पे इशू रहा है, ग्रामीण अंचल का एरिया है, लेकिन यहाँ पे लोग संतुष्ट रहे हैं शिवराज सिंह चौहान के काम से। और यही वजह है कि यहाँ पे रमाकांत भार्गव को थोड़ी उम्मीद तो रहेगी कि भले पार्टी के भीतर नाराजगी है, कार्यकर्ताओं के भीतर नाराजगी, लेकिन जनता ने उनका साथ दिया है। लेकिन आखिरी फैसला तेईस नवंबर को ही होगा।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि क्षेत्रीय जनता में हमने देखा है विवेक, क्षेत्रीय जनता में हमने देखा है वो संतुष्टि विकास कामों को लेकर, लेकिन देखना होगा कि इस बार जनता का मूड क्या है।
रितु।
आप बने रहिएगा। लेकिन देखिए उपचुनाव हो रहा है और उपचुनाव में इन सीटों के सियासी समीकरण को समझना भी बेहद जरूरी है। इसके साथ ही ये समझना भी बेहद जरूरी है कि इस बार का मुकाबला इतना खास और इतना चुनौतीपूर्ण क्यों हो जाता है। तो आपको ये भी बताएंगे कि देखिए इन विधानसभा सीटों पर, क्योंकि तीन विधानसभा सीटें हैं कुल मिलाकर मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश की दो विधानसभा सीटें तो वहीं छत्तीसगढ़ की रायपुर दक्षिण विधानसभा सीट पर उपचुनाव है। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि इस सीट का समीकरण क्या कहता है। सबसे पहले प्रत्याशियों को जान लीजिए। BJP ने रायपुर दक्षिण विधानसभा सीट पर सुनील सोनी पर विश्वास जताया है और उन्हें अपना प्रत्याशी बनाया, तो कांग्रेस ने यहां पर आकाश शर्मा को उम्मीदवार बनाया है। अब ऐसे में जहां BJP का गढ़ रही है सीट, आठ बार बृजमोहन अग्रवाल ने यहां पर विधायक के रूप में जीत हासिल की है।
BJP को उम्मीद है कि सुनील सोनी को इस बार जीत मिलेगी, तो वहीं Congress, क्योंकि बृजमोहन अग्रवाल लोकसभा में चले गए हैं, यानी कि सांसद बन गए, वैसे में Congress को उम्मीद है कि इस बार जनता Congress पर भरोसा जताएगी और आकाश शर्मा को जीत हासिल कराएगी। अब चलिए रायपुर के बाद मध्य प्रदेश की बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश की भी दो विधानसभा सीटें हैं जिन पर आज उपचुनाव होना जा रहा है। सबसे पहले बुधनी की बात करें, बुधनी का मुकाबला इसीलिए खास हो जाता है क्योंकि यहाँ पर रमाकांत भार्गव मैदान में है और दूसरी ओर राजकुमार पटेल है मैदान में। रमाकांत भार्गव सांसद रह चुके हैं, हालाँकि सांसद कार्यकाल को लेकर जनता में नाराजगी भी देखने को मिली है, लेकिन राजकुमार पटेल ये वो प्रत्याशी हैं जो बुधनी विधानसभा सीट पर एक बार विधायक बन भी चुके हैं, यानी कि उन्नीस सौ तिरानवे में एक बार Congress से चुनाव जीत चुके हैं। तो यहाँ पर भी मुकाबला बेहद खास है। लेकिन अगर विजयपुर की हम बात करें तो देखिए विजयपुर विधानसभा सीट जो कि आदिवासी बाहुल्य सीट है, इस सीट पर BJP ने रामनिवास रावत को प्रत्याशी बनाया। वजह यह है कि रामनिवास रावत Congress से BJP में शामिल हुए और BJP ने उन्हें कैबिनेट का मंत्री भी बनाया और उसके साथ उन्हें अब प्रत्याशी बनाया गया है। तो वहीं मुकेश मल्होत्रा के बीच, यानी कि मुकेश मल्होत्रा Congress प्रत्याशी, जिनके बीच ये टक्कर होने जा रही है। और चलिए हमारे सहयोगी भी जो लगातार आप तक तस्वीरें पहुंचा रहे हैं, सियासी समीकरण भी बता रहे हैं और तैयारियां भी दिखा रहे हैं। सीधे विजयपुर का रुख करेंगे, आ, बात करेंगे, हमारे साथ हमारे सहयोगी अनिल गौर जुड़ गए हैं। अनिल, बताइएगा, क्योंकि देखिए विजयपुर में आदिवासी बड़ी संख्या में रहते हैं, आदिवासी वोटर्स को साधना भी एक बड़ी चुनौती माना जा रहा है, रावत समाज के लोग भी बड़ी संख्या में हैं, ऐसे में दोनों ही दलों के लिए जातिगत समीकरण को साधना कितना चुनौतीपूर्ण यहां पर देखा गया है? अनिल।
हाँ बिल्कुल, देखिए ऋतु सही कहा आपने, क्योंकि ये जो विजयपुर विधानसभा है वो जातिगत के आधार पर है और यही वजह है कि जातिगत वोट बैंक की यहाँ पर तय करेगा कि किसकी जीत होगी किसकी हार होगी। और यही वजह है कि जब प्रचार प्रसार किया था तो BJP और Congress ने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी, हर जाति का नेता यहाँ पर उतारा मैदान में और वो लगातार प्रचार प्रसार करते नजर आए। BJP की अगर बात करें तो BJP से खुद मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव, प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा, तमाम जो जाति के नेता हैं, मंत्री हैं, वो यहाँ पर प्रचार प्रसार करने में जुटे थे। और क्योंकि सबसे खास बात यह है कि यहाँ पर जातिगत वोट ही निर्णायक है। तो वही Congress की अगर बात करें तो Congress से जो उम्मीदवार है वो आदिवासी चेहरा है, मुकेश मल्होत्रा है, और आदिवासी वोट बैंक यहाँ पर निर्णायक है क्योंकि 60 से सत्तर हजार वोट बैंक है। और सबसे बड़ी बात यही है कि दोनों ही पार्टियों ने यहां पर जातिगत वोटों को साधने के लिए कड़ी मेहनत की और यही वजह है कि खुद मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव यहां पर दो दिन रात्रि, रात्रि में रहे और लगातार जो समाज के लोग हैं उनसे जनसंवाद किया। तो कहीं ना कहीं ऋतु ये जातिगत वोटों के आधार पर यहां पर तय होगा कि किसकी जीत और किसका आ, किसकी हार होगी। अगर बात करें जिस तरीके से जातिगत वोटों वोट बैंक की, तो जिस तरीके से आदिवासी की अगर बात करें तो आदिवासी यहां पर साठ से सत्तर हजार है। तो वहीं रावत अगर समाज की बात करें तो यहां पर सत्रह हजार से अधिक वोट रावत के हैं। तो वहीं कुशवाहा समाज की अगर बात करें तो पैंतीस हजार वोट हैं। तो ये निर्णायक वोट माना जाता है और कुशवाहा समाज यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला है, क्योंकि अब की बार पहली बार यहाँ पर देखा जा रहा है कि कुशवाहा समाज से कोई भी उम्मीदवार चुनावी मैदान में नहीं है और यही वोट बैंक निर्णायक फैसला करेगा कि किसकी जीत किसकी हार होनी है। हालाँकि अगर आदिवासी वोट बैंक की बात करें तो आदिवासी वोट बैंक को अपने आप, आप खुद ही पार्टी में रिझाने के लिए BJP ने भी कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है।
जी।
BJP ने भी लगातार अब जो विकास कार्य है, साथ ही साथ जो आदिवासियों को लेकर विकास योजना है उनको लेकर वो वहां तक गए और उन्होंने कहा कि हम आपका भला करेंगे, सरकार हमारी है, जो योजना चल रही है वो आप तक पहुंचाएंगे। यही बात। और दूसरी अगर बात करें तो Congress की तरफ से, तो Congress से खुद उम्मीदवार आदिवासी है, उन्होंने साफ तौर पर यही कहा है कि जिस तरीके से जो गद्दारी की है Congress पार्टी के साथ रामनिवास रावत ने, उसका खामियाजा उन्हें भुगतना है और यही वजह है उसका बदला लेना है।
जी।
तो ऋतु, कहीं ना कहीं ये जो पूरा चुनाव है वो BJP ने विकास के मुद्दे पर जो लड़ा है और वहीं Congress की अगर बात करें तो गद्दार को लेकर Congress ये चुनाव लड़ा है। हालांकि सात बजे से जो मतदान होना है वहां पर फैसला आज हो जाएगा कि किसकी जीत और किसकी हार होगी इस विजयपुर उपचुनाव में, इस विजयपुर विधानसभा।
जी। बिल्कुल आज फैसला हो जाएगा जिसके नतीजे भी जल्द आएंगे अनिल, लेकिन देखना होगा क्योंकि यहाँ पर देखिए जातिगत फैक्टर काफी महत्वपूर्ण भूमिका में है, लेकिन ये फैक्टर किसके पक्ष में जाएगा इस पर भी सबकी नजरें होंगी। अनिल आप बने रहिएगा। तो देखिए विजयपुर विधानसभा सीट की हम बात कर रहे हैं, लेकिन अब आप भी आंकड़ों के जरिए समझ लीजिए कि आखिर विजयपुर विधानसभा सीट का जातिगत समीकरण क्या कहता है। सबसे पहले आदिवासी वोटर्स की बात करेंगे। बड़ी संख्या में आदिवासी वोटर्स यहाँ पर है और यही वजह कि सीट को आदिवासी बाहुल्य सीट कहा जाता है। साठ हजार वोटर्स हैं आदिवासी वोटर्स, और ऐसे में देखिए सभी प्रत्याशियों ने कोशिश की कि आदिवासी वोटर्स को अपने पक्ष में लिया जाए क्योंकि निर्णायक वोटर्स हैं। दूसरी तरफ बात करें देखिए पैंतीस हजार की संख्या में यहाँ पर जाटव समाज के वोटर्स हैं जो खुद निर्णायक भूमिका निभाते हैं इस चुनाव में। और उपचुनाव में देखिए जाटव समाज के जो वोटर्स हैं वो किसके पक्ष में होंगे देखना होगा। साथ ही देखिए माली और कुशवाहा समाज के करीब तीस हजार मतदाता है जो चुनाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए नजर आते हैं। ब्राह्मण, गुर्जर और अन्य की बात करें तो देखिए पैंसठ हजार के करीब यहाँ पर ब्राह्मण, गुर्जर और अन्य वोटर्स हैं। तो ये तो है विजयपुर का जातिगत समीकरण, और इसी समीकरण को समझते हुए प्रत्याशियों ने भी पूरी कोशिश की है कि इस चुनाव को अपने पक्ष में किया जाए। विजयपुर को आपने समझा विस्तार से, अब चलिए आपको बुधनी को विस्तार से समझाते हैं और बुधनी का जातिगत समीकरण बताएंगे, लेकिन उसके पहले हमारे सहयोगी भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनका रुख करेंगे। बुधनी से हमारे साथ विवेक पांडे जुड़ रहे हैं। विवेक, जातिगत समीकरण कितना खास हो जाता है बुधनी विधानसभा सीट का?
देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ओबीसी और खासतौर पे दलित वोटर यहाँ करीब साठ फीसदी है। इसके अलावा ब्राह्मण और क्षत्रिय करीब तीस फीसदी है और अन्य जो एस सी एस टी के वोटर्स है वो है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण जो जाति समीकरण की बात कर ली जाए तो सबसे ज़्यादा आदिवासी और ओबीसी वोटर्स हैं और यही जीत के साथ साथ आखिर जीत किसकी कितने हजार वोटों से होगी, और जब तक शिवराज सिंह चौहान रहे उनके जीत का आंकड़ा लगातार बढ़ा है और इस बार तो एक लाख से पार हो गए थे। इस बार क्या समीकरण बनते हैं, आखिर कौन कौन सी जाति यहाँ पे समीकरण बन जाती है, क्योंकि राजकुमार पटेल किरार समाज से आते हैं, ओबीसी वर्ग के नेता हैं। इसके अलावा कांग्रेस की अच्छी पैठ आदिवासियों के बीच में रही है, आदिवासियों को लेकर कांग्रेस कई सारी बातें कर चुकी है इस चुनाव को लेकर। तो ऐसे में ये जो आदिवासी और ओबीसी वोटर है यही तय करेंगे कि आखिर सबसे ज़्यादा लीडिंग मार्जिन से कौन जीतेगा। और जहां तक जाति फैक्टर की बात कर ली जाए तो यहाँ पे ब्राह्मण और अगर राजपूत एक समाज एकजुट होते हैं और यहाँ पे BJP के कार्यकर्ता ओबीसी है जो है वो अगर राजकुमार पटेल का साथ नहीं देते, रमाकांत भार्गव की तरफ जाते हैं तो राजकुमार भार्गव की भी जीत हो सकती है। लेकिन आखिर यहाँ पे जाति समीकरण किसके साथ आखिरी में आएगा ये देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि लगातार यहाँ पे शिवराज सिंह चौहान दौरे करते रहे, रमाकांत भार्गव चुनाव प्रचार करते रहे, लेकिन भार्गव के चुनाव प्रचार और उनके दौरे में कोई ऐसा करिश्मा नहीं दिखा कि ऐसा लगा हो कि उनके साथ कोई एक विशेष वर्ग जुड़ा हुआ है। लेकिन शिवराज सिंह चौहान के साथ पूरी बुधनी लगातार रही है और बुधनी का हमेशा शिवराज सिंह चौहान को साथ भी मिला है।
जी
जब भी चुनाव प्रचार यहाँ पे हुआ है तो बुधनी की जनता शिवराज सिंह चौहान के साथ खड़ी हुई है। लेकिन रमाकांत भार्गव के पक्ष में खड़ी होगी या फिर राजकुमार पटेल के पक्ष में खड़ी होगी, ये देखना अब दिलचस्प हो जाएगा।
बिल्कुल ही जनता किसके पक्ष में होगी विवेक, ये देखना बेहद दिलचस्प होगा।
रितु।